हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO nine Pro Android mobile phone में आप जो है maximum number of connection इस सेटिंग को आप ना चेंज कैसे कर सकते हैं और ये maximum number of connection ये सेटिंग ना काम कैसे करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन आपको मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा हॉटस्पॉट एंड थेटरिंग, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा वाईफाई हॉटस्पॉट, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन आपको मिलेगा maximum number of connection का, ठीक है। वाईफाई हॉटस्पॉट के इस पेज में आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर ये पेज ओपन होगा ना, तो इस पेज में आपका जो है ना पहले से किसी भी एक ऑप्शन पर आपका टिक मार्क लगा होगा, किसी भी एक ऑप्शन पर। मेरा यहाँ पे दस नंबर पर टिक मार्क लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हो, होता क्या है इस सिचुएशन में कि दोस्तों जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन के हॉटस्पॉट को ऑन करते हैं ना, ऑन करते हैं तो आपके हॉटस्पॉट से कम से कम दस डिवाइस आपके कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। दस मोबाइल फ़ोन या दस लैपटॉप या कंप्यूटर जो भी है, आपके दस डिवाइस ना कनेक्ट हो जाएंगे आपके हॉटस्पॉट के साथ। आप इसे जो है ना नंबर को कम कर सकते हैं। मान लीजिए एक नंबर सेलेक्ट कर लिया हमने, ठीक है, एक नंबर सेलेक्ट कर लिया ना, तो इससे होगा क्या इस सिचुएशन में, ये देखिए आपका हॉटस्पॉट जब आप ऑन करेंगे ना तो आपके हॉटस्पॉट से कोई भी एक डिवाइस आपका कनेक्ट हो पाएगा। कोई एक डिवाइस, चाहे आपका फ्रेंड आपका अपना मोबाइल फ़ोन आपके हॉटस्पॉट से कनेक्ट करेगा ना, तो सिर्फ एक ही मोबाइल कनेक्ट हो पाएगा। और अगर आपके दूसरे फ्रेंड के पास अगर आपके हॉटस्पॉट का पासवर्ड है भी तो भी वो कनेक्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है, क्योंकि एक ही डिवाइस कनेक्ट होगा जो पहले कनेक्ट हो जाए। तो ये सेटिंग ना इस तरीके से काम करती है maximum number of connection की, ठीक है। अब मैं आपको ना इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल फ़ोन का आपको सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये ऑप्शन आपको मिलेगा सर्च आइकन का, सर्च आइकन पर सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में टाइप करना है maximum number of connection, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना, यहाँ पर आपको टाइप कर देना है इस तरीके से, तो आपको जो है ना नीचे की साइड में एक ऑप्शन शो हो जाएगा maximum number of connection, ठीक है। इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फोन में।